पास्ता या मैं क्रोनी खाना हर किसी को पसंद होता है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार बहुत ही स्पेशल रेसिपी इसे बनाना बहुत असाल है और टेस्ट में लाजवाब है तो आप इस वेजिटेबल पास्ता की रेसिपी को जरूर ट्राय क करें और वीडियो पसंद आये तो लाइक सस्क्राइब और जरूर से करिएगा तो चलिए फटा फट से इस रेसिपी को बनाते हैं तो मैंने यहां पर लिया है पानी इसमें जाएगा थोड़ा सा ऑईल अब पानी में उबालाने का हम वेट करेंगे पानी में अच्छे से इसमें लगभग पांस मिनट के आसपास लगता है आप इसे चेक कर लिजेगा इस तरीके से इसे चेक कर लिजे यहां पर जो है मैक्रोनी पास्ता वाइल हो गया है आपको मैं दिखा देती हूं कट करके इजीली कट हो रहा है और इसे हम एकदम से ज्यादा नहीं पकाना है बिल्कुल 80 परसंट तक इसको पकाना है बाकी का जो कसर है सौसेस में पक जाएगा अब मैं यहां पर ले रही हूं थोड़ा सो ओईल अब इसमें जाएगा लस्टन एक चम्मच और एक चम्मच अद्रग अब एक मिनट पकाने के बाद इसमें मैं डाल रहे हूं प्याज मैंने एक मिडियम साइज का प्याज लिया है यहां पर अब इसमें जाएगा हरी मिर्च हरी मिर्च भी मैंने एक ही लिया है यहां पर अब उसमें थोड़ा सा कलर आ गया है प्याज में तो मैंने स्लाइसेज में कट कर लिया था, प्याज वो लिया है और सिमला मिर्ची सिमला मिर्ची आप यहाँ पर जरूर से अड़ करिएगा इसका जो टेस्ट है पास्ता में बहुत ही अच्छा आता है और अगर और भी अगर सबजी है आपके पास तो वो भी सबजी आप एड़ कर सकते हैं जैसे कि गाजर, बीन्स और जो भी सबजी आपको पसंद हो आप यहाँ पर ले सकते हैं तो लीजिए हमारा जो सबजी है थोड़ा सा साफ्ट हो गए है ज्यादा नहीं पकाना है इसे अब यहाँ पड़ाल जो मैं टमाटर अब इसे भी हम अच्छे से मीक्स कर लेंगे अब इसमें जाएगा स्वादनुसार नमक थोड़ा समय ले रिए यहाँ पर हल्दी पाउडर थोड़ा सा धनिया पाउडर और अब हम इसको चला लेंगे अच्छे से मीक्स कर लेंगे और जो टमाटर है अच्छे से मेल्ट होने तक हम इसको पकाएंगे अब इसमें जाएगा सौसेज तो मैंने यहाँ पर लिया है टोमैटो केचप दो से तीन चम्मश अब इसमें पर एट किया है इसमें और अगर आप थोड़ा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप मिर्ची और भी एट कर सकते हैं अब इसमें डाल जो थोड़ा सा पानी और पानी डालने के बाद हम इसे पकाएंगे तो लिज में इसमें बहुत ही अच्छे से बॉइल आ गया है बहुत ही अच्छे से हमारा जो सौसेज है पक गया है आप देख सकते हैं इस तरीके से होना चाहिए नहीं ज्यादा पतला हो होना चाहिए बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी में होना चाहिए ताकि हमारा जो पास्ता है अच्छे से ग्रेवी मलट पट जाए एक्दम लट पटी सी बने मैंने पास्ता को बॉइल करने के बाद इसे निकाल करके ठंडे पानी से वास कर लिया था ताकि यह ओवर कुकिंग न अच्छा तो लीजिए हमारा जो पास्ता बन गया है अब उपर से डाल देंगे हम धनिया पत्ती आप देख सकते हैं इस ग्रेवी में कितना अच्छा से लट पट गया है बहुत ही देखने में कितना स्वाधिश्ट लग रहे तो खाने में तो आप पूछिए ही मत बहुत ही स्वाधिश्ट बना है आप इसे एक बार जरूर शेट्राय करिएगा आपको बहुत ही पसंद आने वाना है बहुत ही टेश्टी लगता है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप मुझे लाईक सस्क्राइब वासेर जरूर कर दीजिएगा तो मिलते है नेस्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ